दोस्तों नमस्कार आज हमारे साथ में उपस्तित हैं बहुजन युवा एक्तामंच के राश्टी अध्यश गुड़न राजपासी देश भर में बहुत सारे मामले चल रहा है और इनका एक संगठन है जो बहुजन युवा एक्तामंच है अभी में बात किया और उनके राश्टी अध्यश है और समाजिक कारियों में लगा तार लगे रहते हैं तो एक मुद्दा चल रहा है काफी ट्रेंड में चल रहा है है कि जो है आजादी 2014 में मिली उसके पहले की जो आजादी वो भीक में मिली है क्या कहना चाहिए देखिए जो कंगनर रनावत ने कहा है बहुत ही गलत कहा है उनको 2014 के बाद अजादी मिली होगी लेकिन पूरे भारत वर्ष को भारत के देश के नागरिकों को 1947 में अजादी मिली और पूरे भारत के लोग उनाई सो साइटालिस के आजादी के बाद आजादी के आजादी दिवस मनाते हैं और जो कंगनर रनावत ने कहा है इसके लिए उनके उपर देश द्रोग का मुकर्दमा होना चाहिए क्योंकि हमारे बहुत सारे महाप्रूस चंसेखा हमारे सहीदों ने बल्दानी दी आजादी के लिए और उनाई सो साइटालिस में आजादी हम लोगों को मिली और हां कंगना रनावत की जहां से बात है उनको आरे से साओर वीजेपी वालों ने 2014 के बाद आजादी की तो क्योंकि वो देश के संपरदाइक पहलाने का काम करत जाता था जाता था मुकदमा होता था देशद्रो देशद्रो पर लगत कुछो है वाई प्लस रच्छा भी मिलिया उसकी गलत कि अगया है सरकार्स में मांग करता हूं उनसे ले लेनी चाहिए और जो उनको पदम सिरी आवार्ड दिया गया है राश्ट्पत्ति महोदेश मै इबेदन करता हूं उनसे पदम सिरी आवार्ड चीन लेना चाहिए जो है काफी मुद्धा सोसल मेडिया से लेकर ट्यूटर तक ट्रिंड कराया जा रहा है आवार्ड चीना जाए देखी कंगना रानावत जो है एक नचनिया है वो नचनिया है इसके पहले उन्होंने जहासी सांबाय के ऊपर खिलन बनाई थी अगर जो कहती है भीक में जादी मिली है कि उन्होंने यह सिरानी बाइप क्यों बनाई इसके पहले जो इसका मतलब हो इसके गुलाम होके नाचने का काम करती थी इसके पहले उनको जब out सारे ऑवार्ड मिले हैं gwुलाम और क्वाजन समाज को अभी आजादी चाहिए धर मौास्त अजादी क्योंकि हमारे जो बहुजन समाज है को अभी कुछी नहीं У wheelie और पो रहा है Cannon समाज also परदान मंत्री नहीं बनेंगे तब तक पूर्ण रूप से सम्विधान हमारा भारत में नहीं लागू होगा तब तक बहुजण समाज को असलिय जादी नहीं मिलेगे कास गल का मुद्धा है जो एक ठाने में ही व्यक्तिकों मार दिया जाता है पुलिस बता रही है कि लोवर के चट्धे के नारे से अपने मौत किया देखिये ये पहला कांड नहीं है बहुत सारे से कांड नहीं है मैं उस महवदय जी से कहना चाहता हूं कि आप उसमें फांसी लगा के देख लीजिए कैसे फांसी लगाई जाती है वो फांसी लगा के नहीं मणा है उसे थानिम मारा गया अब हाली में चुनाव भी आने वाले हैं 2020 पहुज पहकून का काम है राजनेतिक संधथन नहीं है समाजिक संधथन है बहुजी फांसी ग्रहती आते पर्टी के पर्टिन नाимиने इंचव्स को हरें से संब्सक्राइब। दल जो है एकठा हो रहे हैं और वही बाउजन यूवाइक का मंच है जो समाजी कार्यों में लगा रहता वो भी हराने के लिए आगे आ रहा है